हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम लोग Mechanics के यूनिट थ्री के एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे, जो हम लोग का पार्ट सेकंड होगा। इसके पहले कल हम लोग पार्ट फर्स्ट डिस्कस किए थे, उसमें कुछ हम लोग इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू देखे थे, और आज हम लोग पार्ट टू डिस्कस करेंगे, जिसमें आगे कुछ और इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू को देखेंगे। जितने भी एमसीक्यू कराए जा रहे हैं, ये सभी के सभी एमसीक्यू आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। पिछले सालों में जो मैथ का आपका पेपर हुआ है उसका एक फॉर्मेट देखा गया है। कुछ तो डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन आपके एमसीक्यू में बनाए गए थे, लेकिन आप ज़रूर देखेंगे दो चार क्वेश्चन पेपर में हर साल ऐसा आया था जो डायरेक्ट कोई क्वेश्चन है तो उसके रिजल्ट को पूछ दिया था। तो इस वजह से जब आप कोई डेरिवेशन करें या कोई क्वेश्चन सॉल्व करें तो उसके रिजल्ट को भी एक बार ध्यान से ज़रूर देखें, वहाँ से भी डायरेक्ट एमसीक्यू बनता है। तो इस वजह से थोड़ा सा सावधानी से पढ़ें, केयरफुली पढ़ेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। ओके, बाकी पच्चीस क्वेश्चन तो लगभग आपके फार्मूले बेस्ड ही होते हैं, बाकी पाँच सात क्वेश्चन आपके थ्योरी में से उठाए जाते हैं और बाकी दस जो होते हैं आपके वो भी लगभग डेरिवेशन और फार्मूले को मिलाकर ही बनते हैं। इस वजह से सिंसियरली पढ़ेंगे तो आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। आप कोशिश करिए चीज़ों को समझा जाए, याद न किया जाए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि, कि in an elastic string Hooke's law is. कहा कि अगर इलास्टिक स्ट्रिंग्स है तो उसमें हुक्स लॉ क्या होगा। देखिए आप पढ़े होंगे कौन सा फार्मूला सही होगा, जो आपका स्ट्रेस हो, स्ट्रेस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, स्ट्रेन के, ठीक। और उसी में आप क्या करते हैं, स्ट्रेस के बाद प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाने के लिए लेमडा यूज कर लेते हैं और इधर स्ट्रेन लिख लेते हैं। तो इस फार्मूले को अगर देखा जाए तो स्ट्रेस है, ठीक, एक तरीके का फोर्स है, यहाँ टी दिया है तो टेंशन भी, अगर स्ट्रिंग है तो टेंशन भी एक तरीके का फोर्स है। तो ये क्या हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। देखिए क्या इधर स्ट्रेस है और इधर क्या है, ए चेंज इन लेंथ है और एल क्या है, ओरिजिनल लेंथ है। ये आपका क्या हो गया, स्ट्रेन हो गया और लेमडा के साथ क्या है, एसोसिएटेड है। इसका मतलब क्या है, ये आपका हुक्स लॉ है। दूसरा चीज़ इस क्वेश्चन में आपको एक और डाउट हो, हो सकता है, अगर आप Physics के सेंस में बात करेंगे तो क्या डाउट हो सकता है। Physics में जब आप स्ट्रेन पढ़े थे तो उसमें एल डैश बाई एल करके पढ़े थे या डी एल बाई एल करके पढ़े थे।
ठीक, तो यहाँ से एक डाउट आपको और हो सकता है कि डी एल तो नहीं ना चेंज इन लेंथ है, ये भी आपके दिमाग में डाउट हो सकता है। तो अगर एक सेंस में देखा जाए तो आपका डी नंबर ऑप्शन भी करेक्ट हो सकता है। अगर डी एल को चेंज इन लेंथ माने और एल को ओरिजिनल लेंथ माने तो आपका क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन भी करेक्ट होगा। लेकिन बुक में ए ऑप्शन को फॉलो किया है, इस वजह से कई सारे बुकों में ए ऑप्शन ही फॉलो है, इस वजह से ए ऑप्शन को ही मैं फॉलो कर रहा हूँ जो आपको क्लास में बताया गया होगा। ठीक, क्लास में जो बताया गया होगा यक्स ए के जगह यक्स लेके हो सकता बताया गया हो, वाई लेके बताया गया हो। तो इससे आप थोड़ा समझते हुए चलिएगा ताकि अगर एग्जाम में कोई ए के जगह बी आ जाए, यक्स आ जाए तो आप गलत ना करें। मेरे बताने का मतलब ये था। अगर मान लीजिए ये ऑप्शन भी उल्टा सीधा कुछ दे दे, लेमडा इंटू एल करके या लेमडा एल डैश करके छोड़ दे, तो आपको मजबूरी में जो डी नंबर ऑप्शन उसको करेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि डी एल को आप चेंज इन लेंथ मान सकते हैं। ठीक, सेकेंड नंबर क्वेश्चन कर रहा है, देखिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि the speed v of a particle moving along the axis of x is given by relation v square equal to n square multiplied by in bracket eight b x minus x square minus twelve b square bracket close. The motion is simple harmonic with its centre at. ठीक, एक कंडीशन दिया है कि मोशन आपका क्या होगा, सिंपल हार्मोनिक होगा विथ इट्स सेंटर एट। ठीक, तो आप कंडीशन इसको जब आपको सॉल्व करना है तो देखिए अगर सेंटर पे मोशन पूछा है, सेंटर पूछ रहा है, तो इसका मतलब सेंटर पे वेलोसिटी आपका क्या होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए, क्योंकि मीन पोजीशन पे वेलोसिटी मैक्सिमम होता है और एक्सट्रीम पे क्या होता है आपका वेलोसिटी मिनिमम होता है। ठीक, तो आप वैल्यू जब सब्सटीट्यूट करेंगे तो आप ये पाएंगे कि x इक्वल टू जब आप फोर बी पुट करेंगे दिए गए इक्वेशन में तो आपको क्या होगा, उस टाइम देखिएगा भी जो होगा मैक्सिमम मिलेगा। बाकी x इक्वल टू जीरो पे ही आपका भी का वैल्यू निगेटिव देखिए इधर आने लगेगा, x equal to minus four b पे भी निगेटिव आएगा और x equal to minus x equal to two b पे भी निगेटिव आएगा। और ओरिजिन पे क्या होता है, मतलब मीन पोजीशन पे सेंटर पे क्या होता है, वेलोसिटी मैक्सिमम होता है, इस वजह से x equal to four b वाला ऑप्शन आपका जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, ठीक, अगर आप x equal to two b put करते हैं तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा आपका सिक्सटीन बी स्क्वायर और एक्स स्क्वायर जगह टू बी टू बी पुट करेंगे तो फोर बी स्क्वायर माइनस में माइनस ट्वेल्व बी स्क्वायर। ये देखिए वेलोसिटी सेंटर पे क्या कर दे रहा है, जीरो कर दे रहा है, इसका मतलब ये भी सेटिस्फाई नहीं करेगा क्योंकि सेंटर पे वेलोसिटी तो मैक्सिमम होना चाहिए। ओके, तो इस वजह से देखिएगा आप जो ऑप्शन नंबर ए होगा वो क्या होगा, करेक्ट आएगा, करेक्ट आएगा। बाकी आप एक्स इक्वल टू जीरो और x equal to minus four भी पुट करेंगे तो उस टाइम भी वेलोसिटी आपका मैक्सिमम नहीं आएगा, कुछ निगेटिव वैल्यू आएगा। ओके, इस वजह से x is equal to four b वाला ऑप्शन जो होगा आपका क्या होगा, करेक्ट होगा।
अब देखिए पूछ रहा है कि if the displacement of a particle moving in a straight line is expressed by equation x equal to a cos n t plus b sin n t, then it describe a simple harmonic motion with time period. ठीक, टाइम पीरियड पूछ रहा है कि इसका क्या होगा अगर ये इक्वेशन क्या कर रहा है, Simple Harmonic Motion को फॉलो कर रहा है। तो देखिए ट्रिग्नोमेट्री वाला टेक्निक हम लोग लगाएंगे यहाँ पे। यक्स है, यक्स इक्वल टू क्या लिखेंगे, ए मल्टीप्लाइड बाई, देखिए अपने मन से मैं कर रहा हूँ, A square plus B square ऊपर भी और A square minus B, sorry A square plus B square क्या करेंगे, नीचे भी मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक, पूरे इक्वेशन, रुकिए मैं फिर से लिखता हूँ एक मिनट। देखिए फिर से बता रहा हूँ, इस पूरे इक्वेशन में आप क्या करिएगा, under root A square plus B square से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में मल्टीप्लाई कर दीजिएगा ताकि वैल्यू को कोई फर्क ना पड़े। जैसे आप इस चीज़ को करेंगे तो मैं A square plus B square बाहर ले लेता हूँ, ठीक, और इसके साथ कुछ ऐसे लिख दे रहा हूँ, A square plus B square, और यहाँ क्या हो जाएगा कास एन टी, और फिर देखिए इधर क्या लिख दे रहा हूँ, प्लस बी डिवाइडेड बाई नीचे वाला न्यूमरेटर जो है मैंने इसके साथ लगा दिया, किसके साथ, जो फंक्शन था, और यहाँ क्या हो जाएगा आपका साइन एन टी हो जाएगा। ठीक, एक तरीका देखिए। अब क्या करेंगे, अब हम लोग ट्रिग्नोमेट्री अपना यूज कर लेंगे। मान लेना है कोई मेरा एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक, और मान लेना ये एंगल थीटा है, तो ये एंगल थीटा है और इसको ए मान ले रहे हैं और इसको बी मान ले रहे हैं, तो डेफिनेटली जो हाइपोटेनस होगा वो क्या होगा आपका A square plus B square होगा। You all are familiar with this formula. तो यहाँ से देखिए क्या होगा, अगर हम साइन थीटा लिखना चाहें तो साइन थीटा क्या हो जाएगा आपका, परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनस, तो मतलब A upon under root A square plus B square को हम क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा लिख सकते हैं। Similarly B upon under root A square plus B square को क्या लिख सकते हैं, कास थीटा लिख सकते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका कास थीटा हो जाएगा। तो अब जो हम लोग का नया इक्वेशन बना वो किस फॉर्म में बना, now this given equation takes the form as क्या हो जाएगा साइन थीटा, फिर से मैं लिख दे रहा हूँ उसको इरेज करके, देखिए लिख रहा हूँ नया इक्वेशन देखिएगा जो बना है, under root A square plus B square और यहाँ क्या हो जाएगा sine theta cos n t, और फिर क्या हो जाएगा plus cos theta sine n t. ठीक, आपको कहीं ये नहीं डाउट हो रहा कि A square plus B square ऊपर नीचे क्यों किया गया, क्योंकि ऊपर नीचे A square plus B square under root में जो वैल्यू से मल्टीप्लाई किया गया है ताकि दिए गए इक्वेशन में कोई फर्क ना पड़े, नहीं तो क्या हो जाएगा जो इक्वल वाला साइन है वो होल्ड नहीं करेगा। इस वजह से जो वैल्यू हम न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई किए हैं वही डिनोमिनेटर में कर रहे हैं। ठीक, तो इसको एज it is हम लोग क्या कर लिए, बाहर निकाल लिए। अब देखिए आप पढ़े होंगे साइन ए प्लस बी क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B होता है। तो यहाँ से हम इसको अगर लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं, इस पूरे वैल्यू को अगर हम ए मान लें, ठीक, तो यहाँ क्या हो जाएगा, sine n t plus theta हो जाएगा। तो देखिए ये एक इक्वेशन आ गया, किसका इक्वेशन आ गया, Simple Harmonic Motion का। और इस इक्वेशन को आप अगर कंपेयर करिए, किससे कंपेयर करिए, x is equal to A sine omega t plus phi से कंपेयर करिए तो ओमेगा का वैल्यू क्या मिल रहा है आपको, एन मिल रहा है, और एम्पलीट्यूड का वैल्यू क्या हो रहा है, under root A square plus B square मिल रहा है। तो एम्पलीट्यूड पूछता तो क्या लिखते हैं, under root A square plus B square लिखते हैं। अब हमको टाइम पीरियड पूछ रहा है, तो टाइम पीरियड जब कंपेयर किए तो omega equal to N pi, तो आपको पता है टी इक्वल टू क्या होता है, टू पाई बाई ओमेगा होता है। टी इक्वल टू क्या होता है, टू पाई बाई ओमेगा होता है, और ओमेगा का वैल्यू हम लोग क्या पाए, एन पाए हैं, इस वजह से बी नंबर ऑप्शन जो होगा आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, देखिए आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा बस सोचने वाला क्वेश्चन है, ऐसा आप तमाम फार्मूला लगाए होंगे। ठीक, मैं याद दिलाता हूँ आपको, क्लास टेन का ट्रिग्नोमेट्री याद दिला देता हूँ। देखिए ऐसा फार्मूला आप लगाए होंगे, कुछ इस तरह रहा होगा, रूट थ्री का सिक्सटी प्लस फिर क्या रहा होगा यहाँ पे, कुछ टू साइन सिक्सटी ऐसे करके रहा होगा। तो आप क्या करते थे, नहीं यहाँ पे इस वैल्यू को डिवाइड वाइड करके सेट करते थे ताकि sine A sine B cos A cos B के फॉर्म में लिख सकें। बस वही फॉर्म आपको क्या किया गया है यहाँ पे यूज करके उसको एक इक्वेशन बनाया गया है। ठीक, फोर्थ नंबर क्वेश्चन कर रहा है, देखिए तो डेफिनेशन पे क्वेश्चन है, कह रहा है कि the phenomena of colliding or impinging of two bodies with each other is called an, इसी को क्या कहते हैं हम लोग, इम्पैक्ट कहते हैं। ठीक, ये तो आप डेफिनेशन पढ़े होंगे, ये क्या कहलाता है आपका, इम्पैक्ट कहलाता है। ओके, पांचवा नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि if two equal perfectly elastic balls impinge the interchange there, अगर दो परफेक्टली इलास्टिक बॉल क्या कर रहे हैं, इम्पिंज कर रहे हैं, तो उनका क्या इंटरचेंज करेंगे आपस में, तो जो आपस जो आपस में इम्पिंज करेंगे तो क्या इंटरचेंज होगा उसमें, वेलोसिटी का इंटरचेंज होता है। ठीक, वेलोसिटी क्या होगा उनका आपस में इंटरचेंज होगा। ओके, ये सब तो छोटा छोटा चीज़ आपको पढ़ाया गया होगा अच्छे से, आप फैमिलियर इन सब चीज़ से। अब देखिए फिर कह रहा है six number question, six number question कह रहा है कि if a smooth sphere impinges obliquely on another smooth sphere at rest the latter begins to move along the, तो क्या होता है ये देखिए आप स्टेटमेंट उसमें पढ़े होंगे, कई सारा केस करके आपको पढ़ाया गया होगा। जो लेटर मूव करेगा, जो बाद वाला स्फीयर मूव करेगा, वो कैसे मूव करेगा, किधर मूव करेगा, मूव करेगा लाइन ऑफ सेंटर पे। लाइन ऑफ सेंटर के अकॉर्डिंग क्या करेगा, वो मूव करने का काम करेगा। ठीक, ये सब स्टेटमेंट बेस्ड एमसीक्यू है। ठीक, आप जाके देखिएगा, आपको बुक में ये सब जो आप थ्योरी पढ़े होंगे उस थ्योरी में से देखिएगा सीरियल वाइज केस करके होगा, उसी केस से उठाया गया एमसीक्यू है सब। सेवन नंबर क्वेश्चन करा है कि if two perfectly elastic and smooth sphere of equal masses impinges obliquely the interchange their dot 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 along the line of centre. वो आपस में क्या इंटरचेंज करेंगे, तभी को मैं बताया था जब टकराते हैं तो क्या इंटरचेंज करते हैं, एक दूसरे का वेलोसिटी क्या करेंगे, एक दूसरे से इंटरचेंज कर लेते हैं, और किधर करेंगे, लाइन ऑफ सेंटर के along the line of centre. वही सेम चीज़ देखिए क्या है, जो इसमें था move along line of centre के अलांग क्या करते हैं, मूव करते हैं, छठवां क्वेश्चन। और इंटरचेंज करने का बात आ गया, क्या मूव क्या इंटरचेंज करेंगे, अपने वेलोसिटी को इंटरचेंज कर लेंगे। ठीक, तो इसका सेवन नंबर क्वेश्चन का बी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। एट्थ नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि the impulse of the blow on the ball of mass m is, ये भी देखिए फॉर्मूला आप निकाले होंगे तो क्या आया होगा, m m dash in bracket one plus c multiplied by another bracket u minus u dash whole divided by m plus m dash. ठीक, तो बी नंबर ऑप्शन आपका क्या आएगा, करेक्ट आएगा। सब फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन जब आप बुक में पढ़े होंगे लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी वाला, तो उसमें ये चीज़ देखे होंगे। इस टर्म के साथ क्या होगा, कुछ मास का टर्म आया होगा और साथ साथ वेलोसिटी का भी टर्म आया होगा। ठीक, वही क्या आपका लॉस है, पूछा ना किस फ्रैक्शन से लॉस होगा, तो जो फ्रैक्शनल लॉस होगा क्या होगा आपका, one minus e square by two fractional loss होता है, जब उनका क्या होता है, इम्पैक्ट होता है। जिसका मतलब क्या होगा, सी नंबर ऑप्शन जो होगा आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, देखिए कारण a sphere impinges directly on a equal sphere with sorry which is at rest, then what fraction of original kinetic energy is lost during the impact. तो यही फ्रैक्शन आप जाके देखिएगा क्या होगा, उसमें लास्ट होता है, इतना काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, नुकसान हो जाता है। ओके, टेन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि after impact against a fix smooth plane the smooth sphere moves back with velocity which is. तो देखिए किस वेलोसिटी से मूव करेगा, ये भी आप केस वाइज करके पढ़े होंगे। मान लीजिए कोई एक आपका प्लेन सरफेस है, एक प्लेन सरफेस है, ये क्या हो रहा है आपका एक स्फीयर है, और ये मान लेना है यन लाइन है, ठीक, जो आपका ये कांटेक्ट हो रहा है, ये मान लेना यू क्या है आपका वेलोसिटी है, और भी क्या हो रहा है टकराने के बाद इसका वेलोसिटी हो रहा है, यू क्या था इसका इनिशियल वेलोसिटी हो जा रहा है, और ये एंगल मान ले रहे हैं अल्फा है, और इसको तो देखिए अगर आपका <clears throat> इसके लिए इक्वेशन लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, v cos theta is equal to E U cos alpha होगा, ठीक। ये आपका क्या है, अगर मान ले रहे हैं अल्फा है और ये क्या आपका थीटा एंगल है, तो यहाँ से फिर जब इसको आप लिखेंगे, अगर क्या हो जाए ये alpha is equal to, condition देखिए आपके बुक में होगा, आप पढ़े होंगे इस चीज़ को, मैं पूरा डिराइव नहीं कर रहा हूँ। Alpha is equal to theta is equal to zero हो जाए तो क्या हो जाएगा, कास थीटा का जो वैल्यू है वन हो जाएगा, और यहाँ कास अल्फा का जो वैल्यू है वो भी वन हो जाएगा, क्योंकि कास जीरो का वैल्यू वन होता है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, v equal to E times U हो जाएगा, ठीक। इसका मतलब क्या है, जब प्लेन सरफेस से वो क्या करेगा, टकराएगा, इम्पैक्ट होगा, तो जो उसका वेलोसिटी होगा वो क्या हो जाएगा, जो फाइनल वेलोसिटी भी है वो इनिशियल वेलोसिटी का क्या हो जाएगा, ई टाइम्स हो जाएगा। तो इसका मतलब ए नंबर ऑप्शन आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। देखिए मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं समझाऊंगा आपको, थोड़ा सा समझने में दिक्कत हुआ होगा, लेकिन मजबूरी है मेरा कि एक स्क्रीन पे सब कुछ डिटेल में समझाना पॉसिबल नहीं है, इस वजह से मैं आपको डायरेक्ट बुक पे रेफर कर दे रहा हूँ, वहाँ से आप जाके इस चीज़ को देख लीजिएगा, वहीं से एमसीक्यू उठाया गया, बुक में थ्योरी में सब चीज़ें आप पढ़े होंगे। इलेवन नंबर क्वेश्चन करा कि when, eleven number कर रहा है कि when a smooth sphere, when a smooth sphere impinges with a smooth and perfectly elastic plane then, तो देखिए जब इसके साथ टकराएगा तो क्या होगा, उस टाइम पे जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा वो एंगल ऑफ इंसिडेंट के बराबर होता है, ये केस आप पढ़े होंगे। और जो वेलोसिटी होता है उसका मैग्नीट्यूड अनअल्टर्ड रहता है, मतलब उसके मैग्नीट्यूड में क्या होता है, कोई चेंज नहीं होता। ए नंबर ऑप्शन आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। ये सब कंडीशन आप देखते जाइएगा, ओके। फिर देखिए twelve number question, twelve number question कर रहा है कि when two bodies impinges directly then their relative velocity after impact is in the contact ratio with their relative velocity before impact and in opposite direction, the constant ratio is called. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन कहते हैं, ठीक है। ये तो आप पढ़े होंगे, उसी का डेफिनेशन है। ये क्या कहलाता है आपका, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन कहलाता है, ओके।
देखिए कुछ डिफिनीशन बेस्ड हैं, कुछ डेरिवेशन बेस्ड हैं और कुछ क्या है आपके जो एमसीक्यू हैं वो थोड़े से न्यूमेरिकल बेस्ड हैं। ठीक, तो हर टाइप के एमसीक्यू आपको पता है, एग्जाम में पूछे जाएंगे आपसे। ओके, तो अब देखिए कर रहा thirteen number question, two bodies of masses m and m dash respectively collide with each other with velocity u and u dash along their line of center of gravity measure in the same direction. After impact they will continue to move in same straight line with velocities v, v dash, then momentum equation is. तो मोमेंटम इक्वेशन जब आप इसका लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, जो मोमेंटम इक्वेशन होगा क्या होगा, m v plus m dash v dash is equal to क्या हो जाएगा आपका, ये तो आप देखे ही होंगे, लिखे भी होंगे, इस पर आप न्यूमेरिकल भी लगाए होंगे, m u plus m dash u dash, यही क्या होता है आपका मोमेंटम इक्वेशन होता है। इसका मतलब बी नंबर ऑप्शन जो होगा आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, जो बी नंबर ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है वो क्या हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक, अब देखिए फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि if the radial and transverse velocity of a particle are always proportional to each other then the path is a या एन, क्या होगा? क्योंकि ऑप्शन में वावेल भी मतलब ई से शुरू होने वाले वर्ड भी हैं और सी से मतलब वावेल कॉन्सोनेंट दोनों से शुरू होने वाले वर्ड, वर्ड है, इसलिए ऑप्शन में ए या एन लिखा हुआ है। ठीक, कंफ्यूज करने के लिए, ताकि आप कंफ्यूज आए, ए लिखा रहा था तो आपको दिमाग तुरंत आता कि ए या बी में से होगा, एन लिखा रहा था केवल तो आपके दिमाग में आता सी या डी में से कोई होगा, तुक्का मार देते, लेकिन ए या एन लिख दिया ताकि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो। ओके, तो देखिए जो कह रहा है, क्या कह रहा है कि जो रेडियल वेलोसिटी है वो क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, ट्रांसवर्स वेलोसिटी के, मतलब D R by D R by D T is directly proportional to R D theta by D T. अब इसको हटाने के लिए, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटाने के लिए मैंने यहाँ पे लेमडा क्या कर दिया, इंट्रोड्यूस कर दिया। अब देखिए डी आर वाले को क्या करेंगे, वेरिएबल सेपरेशन मेथड लगा रहे हैं। डी आर इधर है तो आर को नीचे लेके चले आ रहे हैं, तथा डी टी से डी टी चला गया और डी थीटा इधर है। ठीक, इधर क्या लिख रहे हैं हम, लेमडा डी थीटा लिख दे रहे हैं। ठीक, वेरिएबल सेपरेशन मेथड लगा दिया, लेमडा तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है। अब क्या करेंगे, इसी को इंटीग्रेट कर देंगे और जब इंटीग्रेट करेगा तो आप देखिएगा कुछ आपको इक्वेशन जो मिलेगा वो कैसा मिलेगा, आर is equal to, आप इंटीग्रेट कर ले जाएंगे ए ई के पावर लेमडा थीटा। जरूरी नहीं आपको यहाँ पे ए मिले, आपको सी मिल सकता है, डी मिल सकता है, कुछ मिल सकता है। ये ए जो आपका होगा वो क्या होगा, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट होगा जो मैं यूज किया हूँ। आप हो सकता है दूसरा, सॉरी इंटीग्रेशन कांस्टेंट है जो मैं यूज किया हूँ, हो सकता है आप कोई दूसरा इंटीग्रेशन कांस्टेंट यूज करें। तो ये जो भी कांस्टेंट आप यूज करेंगे वो आर के साथ यहाँ पे आएगा तथा ई के पावर लेमडा थीटा आएगा। और यही जो इक्वेशन होता है, किसका इक्वेशन होता है, इक्वी एंगुलर स्पाइरल का इक्वेशन होता है। जो आपका इक्वी एंगुलर स्पाइरल होता है उसका इक्वेशन क्या होगा, R is equal to A, मतलब ए मतलब ए बी सी डी कुछ भी यहाँ सकता है। ये क्या है आपका आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, ई लेमडा के लेमडा थीटा, ठीक। यही क्या है आपका equi spiral, equi angular spiral है, जो आप देखे होंगे ऐसे होता है, ठीक। इसी का इक्वेशन क्या है यहाँ पे है, डी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। आप कंडीशन दिमाग में रखिएगा, जब कभी भी रेडियल वेलोसिटी ट्रांसवर्स वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है तो हम लोग मैथमेटिकली भी देखें और उसको दिमाग में रखिएगा आप अपने, तो क्या बनता है, इक्वी एंगुलर स्पाइरल बनता है। तो अगर इस चीज़ को आप अभी से दिमाग में सेट कर लेंगे तो एग्जाम में सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। ओके, तो इससे आपका टाइम बचेगा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि a small bead slides with a constant speed, एक छोटा सा मोती है वो स्लाइड कर रहा है कांस्टेंट स्पीड भी से ऑन अ स्मूथ वायर, किसी स्मूथ वायर पे, in the shape of cardioid R equal to A plus cos theta. एक कार्डाइड है, वायर कार्डाइड के शेप में है, जिसका इक्वेशन ये है। तो कह रहा है कि रेडियल एक्सेलरेशन क्या होगा, ठीक, रेडियल एक्सेलरेशन क्या होगा, तो रेडियल एक्सेलरेशन का आपको फार्मूला पता है, आप सॉल्व करिएगा आर डॉट आर डबल डॉट और minus R theta dot square. इसमें क्या करेगा, इसके वैल्यू को रख के सॉल्व करेगा, डिफरेंशिएट करके पुट करिएगा, तो जो आप पुट करेंगे तो आपको कांस्टेंट मिलेगा इसका रेडियल एक्सेलरेशन। ओके, आप क्वेश्चन को सॉल्व करिए। अगर आप लोग को कहीं भी डाउट होता हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम लिंक, इंस्टाग्राम लिंक और व्हाट्सएप नंबर तीनों है, आप कहीं से भी जुड़ सकते हैं इस चैनल से और अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। बाकी अगर आपका कोई सजेशन है कि वीडियो में क्या इम्प्रूवमेंट लाना चाहिए या आपका कोई वैल्यूएबल फीडबैक है तो आप जाके वहाँ पे दे सकते हैं। ओके, साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में भी जाके आप अपने सजेशन को, वैल्यूएबल फीडबैक को दे सकते हैं। ओके, तो इसका क्या होगा, फिफ्टी नौ क्वेश्चन का ए नंबर ऑप्शन जो होगा आपका क्या होगा, कांस्टेंट होगा। ओके, एक चीज़ आपको ज़रूर दिक्कत हो रहा होगा कि जो मैं यहाँ बना रहा हूँ वो स्लाइड या पीपीटी के फॉर्म में नहीं लाया हूँ, क्योंकि उसमें थोड़ा आपको पता है टाइम लगता है, मेरे पास टाइम की बहुत ज़्यादा कमी है। मेरा बस कोशिश है कि आपको क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड कर दिया जाए। आप अगर समझना चाहेंगे तो इस कंटेंट से आसानी से समझ सकते हैं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे मैं पीडीएफ डालता हूँ, वहाँ से आप जाके पीडीएफ ले सकते हैं। ओके, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि the velocity of a particle along the perpendicular to the radius from a fixed origin are lambda r and mu theta, then path will be. ये जो क्वेश्चन है आपके मिड टर्म एग्जाम में पूछा जा सकता है, काफ़ी मज़ेदार क्वेश्चन है, ठीक, और काफ़ी क्या है, आसान भी है, मज़ेदार भी है और आसान भी है। ओके, तो इसको मैं सॉल्व करने का तरीका बता दे रहा हूँ, आप सॉल्व करिएगा, डेफिनेटली आप सॉल्व कर ले जाएंगे। ओके, देखिए कह रहा है कि जो इसका the velocity of particle, हाँ कह रहा है देखिए लेमडा आर और म्यू थीटा क्या है, इसके वेलोसिटी है along and the perpendicular, along रहेगा एंड the perpendicular रहेगा टू the radius, ठीक, यहाँ एंड छूट गया, आप लिख लीजिएगा उसको। तो मतलब जो रेडियल वेलोसिटी है उसका वैल्यू क्या है, लेमडा आर है, और जो ट्रांसवर्स वेलोसिटी है उसका वैल्यू क्या है आपका, परपेंडिकुलर टू रेडियस मतलब ट्रांसवर्स वेलोसिटी, उसका जो वैल्यू होता है आपका क्या होता है, r d theta by d t, वो किसके बराबर है, म्यू थीटा के बराबर है, ठीक। अब देखिए इसमें कह रहा है कि perpendicular radius from fix origin are इतना, then path will be. अब कह रहा है कि इसका पाथ क्या होगा, तो इसके पाथ को क्या करना आपको बताना है कि इसका पाथ क्या होगा। तो यहाँ से जाके आप इसको सॉल्व करेगा, दोनों इक्वेशन मैंने लिख दिया है, यहाँ से जब आप जाके इसको सॉल्व करेंगे तो आपको आसानी से इसका सोल्यूशन मिल जाएगा। अब देखिए D R by D T है और इधर ये है, दोनों इक्वेशन को आपस में डिवाइड कर दीजिएगा, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से, और उसके बाद क्या करिएगा, वेरिएबल सेपरेशन मेथड लगाइएगा, डी आर के साथ आर वाले को और कांस्टेंट को या थीटा वाले को थीटा के साथ लगा दीजिएगा और इंटीग्रेट करिएगा। जब आप इंटीग्रेट करेंगे तो इसका बी नंबर ऑप्शन क्या आएगा, करेक्ट आएगा। आप जाके करके देखिएगा, फिर भी अगर आपसे नहीं होता है इसका सोल्यूशन अगर आप चाहेंगे तो मैं प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तरीका बता दिया हूँ, रेडियल वेलोसिटी दिया इसके बराबर है, ट्रांसवर्स वेलोसिटी इसके बराबर है, दोनों को आपस में डिवाइड करना है। कैसे डिवाइड करना है, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से डिवाइड करना है। D R by D theta बचेगा लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में lambda r upon mu theta बचेगा। बस वहाँ से जाके वेरिएबल सेपरेशन मेथड यूज करिए और इंटीग्रेट कर दीजिए, वहाँ से जाके आपका क्या होगा, इक्वेशन मिल जाएगा, पाथ मिल जाएगा, और वो किसके बराबर होगा, minus one by r lambda by mu times log theta plus a, या हो सकता है आप दूसरा वैल्यू लेके चलें बी सी डी, कोई कांस्टेंट आपको क्या होगा वहाँ से मिल जाएगा। ओके, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि the value of Sorry, the velocity of a particle along and perpendicular to the along and perpendicular to the radius vector from origin are lambda r square and mu theta square, then path is. Same question है, d r by d t का वैल्यू दिया है कितना, लैम्डा आर स्क्वायर, और r d theta by d t का वैल्यू कितना दिया है, म्यू थीटा स्क्वायर। बस डिवाइड करिए, वेरिएबल सेपरेशन मेथड यूज करिए, सॉल्व करिए। After solving you will get the option number B is the right option. Okay, तो क्या हो जाएगा, दोनों का जो बी वाला ऑप्शन होगा क्या करेक्ट होगा। एक बार सॉल्व कर लीजिएगा, आप देखिए कौन सा आ रहा है। ठीक, ओके, एट्टी नौ क्वेश्चन कर रहा है कि a point P describe with a constant angular velocity omega about O, मतलब सेंटर है कोई ओ उसके about. The equi angular spiral, उसका भी क्वेश्चन दिया है। ओ बीइंग इक्वी एंगुलर स्पाइरल का क्वेश्चन क्या दिया है, R equal to A e to the power theta, और फिर लिखा है O being the pole of spiral then the transverse acceleration of P is. तो कह रहा है कि ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन क्या है पी का, ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन ऑफ पी, तो ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन बताना है। तो देखिए ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन को पता है आपको क्या होता है, one by R D T D T और आर थीटा डॉट स्क्वायर होता है। बस इसी में के वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करना है, और जैसे ही आप वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो आपका जो ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन आएगा वो क्या आएगा, टू ओमेगा स्क्वायर आर आएगा। ठीक, और एक चीज़ और बता दे रहा हूँ कि अगर इस थीटा के साथ काट अल्फा लग जाएगा तो जो ट्रांसवर्स इक्वेशन आएगा वो क्या आएगा, यहाँ पे काट अल्फा करके आएगा। ये चीज़ सेट कर लीजिएगा कि अगर एग्जाम में थीटा के साथ काट अल्फा लग जाएगा तो अब भी आपका ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन जो होगा काट अल्फा आएगा, काट बीटा लग जाएगा तो काट बीटा आएगा। ठीक, डायरेक्ट इन सब चीज़ों को दिमाग में सेट करिए ताकि एग्जाम में सॉल्व ना करना पड़े अगर सेम टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो। ओके, नाइनटीन क्वेश्चन करा है कि if the motion of a particle in simple harmonic motion is in positive direction of x axis at time t then. देखिए कल बताए थे इस क्वेश्चन को, लेकिन क्वेश्चन जो पूछने का तरीका था दूसरा था, आज पूछने का तरीका दूसरा है, इस वजह से इस क्वेश्चन को फिर मैं लिख दिया हूँ तक, क्योंकि दोनों का दो उद्देश्य था पूछने का। तो देखिए यहाँ पे मान ले रहे ओ है, ए है और ये क्या है, बी है और पॉइंट पी है। ठीक, अगर देखिए पॉइंट क्या होगा, अगर पार्टिकल यहाँ पे है पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव कर रहा है, मतलब ओ से ए की तरफ मूव कर रहा है तो velocity A sine under root mu t होगा, और ए से ओ की तरफ मूव कर रहा है तो वेलोसिटी क्या होगा, सॉरी जो उसका इक्वेशन होगा क्या होगा, x equal to A cos under root mu t होगा। और अगर ओ से ए मतलब पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव कर रहा है एक्स एक्सिस पे तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, A sine under root mu t होगा। ठीक, ये कैसे सॉल्व होगा इसको पिछले वीडियो में बताया हूँ, वहाँ जाके देख लीजिएगा। ठीक, कि अलग अलग केस में अलग अलग वैल्यू आता है, इसको इसके पार्ट फर्स्ट में जाके आप देख लीजिएगा।
ओके, अब देखिए कह रहा है ट्वेंटी नौ क्वेश्चन कि a particle whose mass m is, एक पार्टिकल है जिसका मास यम है, वो क्या आ रहा है, acted on by a force, एक फोर्स द्वारा क्या हो रहा है, एक्ट हो रहा है। फोर्स आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, ठीक। फिर पूछ रहा है टूवर्ड्स the origin, origin की तरफ क्या कर रहा है, एक्ट हो रहा है। If it is start from the rest a distance a, ठीक, so that it will arrive at origin in time, ठीक। तो देखिए जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कौन सा इसमें से इक्वेशन आएगा, मतलब टाइम का कौन सा वैल्यू आएगा, इस इसको आप सॉल्व भी किए होंगे। जब आप सॉल्व करेंगे इसमें तो जो आपका टाइम का इक्वेशन आएगा, जो टाइम का इक्वेशन आपका आएगा वो क्या आएगा, फर्स्ट नंबर ऑप्शन आएगा, टी इक्वल टू मतलब जो इसका टाइम पीरियड आएगा T equal to pi by four under root mu आएगा। कैसे आएगा, देखिए यहाँ आप क्या करिएगा, जो फोर्स है ये लिख लीजिएगा, तरीका बता देना हूँ, यहाँ से आप सॉल्व करिएगा। M d two x upon d t square equal to क्या लिख सकते हैं आप, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं m d b by d x लिख सकते हैं, is equal to क्या हो जाएगा minus m u x plus जो फोर्स दिया उसको लिख लीजिए, ठीक। माइनस साइन क्यों लगाए हैं, क्योंकि टूवर्ड्स the origin लग रहा है, ठीक। और यहाँ क्या हो जाएगा आपका एक्स क्यूब हो जाएगा, ये चीज़ हो गया, ठीक। अब यहाँ से क्या करिएगा आप, इसको जब सॉल्व करिएगा, सॉल्व करके इंटीग्रेट करके टाइम पीरियड आप निकाल सकते हैं। इधर क्या हो जाएगा m d v by d x हो जाएगा, ठीक। यहाँ से आप इंटीग्रेट करिएगा, इसको इंटीग्रेट करके जब आप वैल्यू सॉल्व करेंगे तो आपका pi by four under mu आएगा। आप इस क्वेश्चन को सॉल्व भी किए होंगे, ठीक। मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होनी चाहिए। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन भी आपके साल लोग सॉल्व कराए होंगे, ठीक। देखिए करा कि in a simple harmonic motion U V W be the velocity at distance at distance A comma B comma C from a fixed point on the straight line which is not the center of the forces, then the periodic time T is given by. तो कह रहा है पीरियाडिक टाइम टी क्या होगा, किसके द्वारा दिया जाएगा, कौन सा इसमें से वैल्यू उसका क्या होगा, पीरियाडिक टाइम टी के लिए करेक्ट होगा। ओके, तो इसको आप जब सॉल्व करेंगे, कल आप सॉल्व भी किए होंगे इसको, अच्छा क्वेश्चन है, सॉल्व किए होंगे तो आप पाए होंगे। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्शन गलत लिखा गया है, यहाँ क्या होगा वन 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 होगा, ठीक। जब आप सॉल्व करेंगे तो ये वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सी वाला ऑप्शन जो होगा करेक्ट आएगा, ठीक। X double dot is equal to मतलब d two x upon d t square is equal to mu lambda square minus x square वाले पे सॉल्व करेगा आप। जब इसको सॉल्व करेंगे तो तो आगे आपका जो इक्वेशन आएगा ये left hand side equal to इतना राइट हैंड साइड में आएगा। ठीक, आप सॉल्व कर ले जाएंगे, अगर नहीं सॉल्व हो पाएगा फिर भी तो आप बताइएगा, इसका सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। Okay, twenty two number, twenty two number question कर रहा है कि a particle is attracted by a force, करा कि एक पार्टिकल को क्या कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहे हैं by a force to a fixed point varying inversely as the distance. क्या है डिस्टेंस जो दिया किसके पावर है, डिस्टेंस टू पावर एन, ठीक, उसके पावर एन है। If the velocity acquired in falling from infinite distance to a distance a from the centre by equal to the velocity acquired in falling from rest at a distance, at a distance a to a distance, देखिए कंफ्यूजन ए बार दे दिया ना इसलिए कंफ्यूज हुआ है। अभी फिर से क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, to a distance a by four then. ठीक, इस क्वेश्चन को देखिए मैं फिर से पढ़ रहा हूँ और किसी दूसरे फॉर्मेट में इसको पढ़ूंगा। ओके ओके, तो देखिए इस क्वेश्चन को मैं दूसरे फॉर्मेट में पढ़ रहा हूँ, जहाँ जहाँ ए है वहाँ बी कर दे रहा हूँ, बस आपको समझने के लिए कर रहा हूँ, क्योंकि बार बार ए पढ़ने पर आप क्या हो जा रहे हैं, कंफ्यूज हो जा रहे हैं। ठीक, अब देखिए, अब क्वेश्चन समझिए आप। कह रहा है a particle is attracted by a force to a fixed point varying inversely as distance के पावर एन है। ठीक, इस फोर्स से क्या कर रहा है वो अट्रैक्ट हो रहा है। If the force acquired in falling from infinite distance to a distance b, ठीक, अब क्लियर है, एक जगह बी लिख दिया मैं, from the centre by equal to the velocity acquired in falling from at a rest, falling from rest at a distance b to a distance b by four then n is. ठीक, जितना वेलोसिटी वो क्या कर रहा है, एक्वायर कर रहा है इनफाइनाइट से बी डिस्टेंस तक, उतना वो जो वेलोसिटी है क्या है, इक्वल है रेस्ट से, वो जो वेलोसिटी क्या है इक्वल है, अगर वो क्या कर रहा है रेस्ट से फॉल हो रहा है और किस डिस्टेंस से, बी से बी बाई फोर डिस्टेंस तक जा रहा है। ठीक, देखिए करा ना, if velocity acquired in falling from infinite distance to a distance b, infinite से बी आने में जो वेलोसिटी है वो क्या इक्वल है, कब इक्वल है, बी से बी बाई फोर में जो वेलोसिटी है उसके, तो एन का वैल्यू बताइए। तो सबसे पहले आप क्या करिएगा, वेलोसिटी का वैल्यू निकालना है तो सबसे पहले आप क्या करिएगा, फोर्स वाला मतलब इक्वेशन ऑफ मोशन लिख लीजिएगा, वो क्या हो जाएगा म्यू और मान लीजिएगा यक्स है, यक्स के पावर एन, ठीक। यहाँ पे म्यू क्या है आपका कांस्टेंट है, एक्स के पावर एन क्यों लिखा क्योंकि बताया इन्वर्सली है डिस्टेंस के जो एक्स के पावर एन है, मैंने मान लिया वैसे कि डिस्टेंस एक्स है, अब इसके वैल्यू को पुट कर दिया जाएगा। और जब फिर आप इसको सॉल्व करेंगे, भी के टर्म में इसको कन्वर्ट करना चाहें तो ये क्या हो जाएगा भी डी भी और इधर क्या डी भी हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा v d v by d x हो जाएगा। आप कन्वर्ट कर लेंगे इसको माइनस म्यू एक्स के पावर एन। अब फिर जब इसको आप आगे लिखेंगे तो आगे कैसे इसको लिखेंगे आप, भी डी भी और इधर क्या हो जाएगा माइनस म्यू एक्स के पावर एन डी एक्स। अब क्या करिएगा, दोनों साइड इंटीग्रेट कर दीजिएगा। जब आप इंटीग्रेट करेंगे तो मैं डायरेक्ट वैल्यू पे जा रहा हूँ, इस पर we square जो मिलेगा two mu divided by n minus one और क्या हो जाएगा x power n minus one मिलेगा। आप इसी को we one बना लीजिएगा और एक्स के जगह क्या रख लीजिएगा, बी रख लीजिएगा, जो मैं अभी बताया हूँ, ठीक। इन्फाइनाइट से बी आ रहा पहले केस में, और दूसरे केस में क्या करिएगा we to बना लीजिएगा और v two square equal to two mu n minus one और उसमें फिर जब आप इंटीग्रेट करेंगे तो वन माइनस एक्स के power n minus one minus b के पावर एन माइनस वन करके आएगा, ठीक। थोड़ा सा लंबा सोल्यूशन है इसका, तो फिर आप इसको सॉल्व करिएगा। सॉल्व करके फिर दूसरे वाले में एक्स का वैल्यू क्या पुट करिएगा, ए बाई फोर पुट कर दीजिएगा और वहाँ से पुट करके सॉल्व करिएगा। तो जो आप सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पर आपका जो बी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट आएगा, ठीक। आप सॉल्व करिएगा, अगर नहीं हो पाएगा तो बताइएगा, इसका सोल्यूशन मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, ओके, या व्हाट्सएप पे भी, जहां आपको सुविधा हो वहां आप जुड़ सकते हैं, ओके। 23 नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि the transverse velocity taken positive if it is measured in the direction of theta increasing. आपके सर लोग बताए होंगे और मैं मैथमेटिकल फिजिक्स में भी बताया था फर्स्ट सेमेस्टर में कि थीटा जिधर इंक्रीज होता है उधर ही क्या होगा, ट्रांसवर्स वेलोसिटी जो होता है इसका क्या होता है, इंक्रीज होता है, ओके। 24 नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि tangential and normal velocity of a particle are. Tangential velocity और नॉर्मल वेलोसिटी पार्टिकल का क्या होगा, तो tangential velocity d s by d t होता है और जो नॉर्मल वेलोसिटी होता है वो क्या होता है आपका, जीरो होता है, ओके। तो ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, 24 का करेक्ट होगा। अब देखिए 25 नंबर क्वेश्चन, 25 नंबर क्वेश्चन करा कि tangential and normal acceleration of the particle is. Tangential acceleration और नॉर्मल एक्सेलरेशन पार्टिकल का क्या होगा, तो बी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा। D two S upon D T square क्या होगा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगा और नॉर्मल एक्सेलरेशन क्या होगा आपका, V two square d psi upon क्या होगा, डी एस होगा। इसी का दूसरा फॉर्म क्या हो सकता है, इसका जो दूसरा फॉर्म हो सकता है जो दूसरा फॉर्म इसका हो सकता है V d psi by d t हो सकता है, ठीक। तो ये सब कई सारे फॉर्म कल के लेक्चर में बताया था, कई सारा फॉर्म इसका, तो उन सबको दिमाग में सेट करिएगा ताकि अगर एग्जाम में कोई दूसरा फॉर्म आ जाए, दूसरा रूप इसका आ जाए तो आप कंफ्यूज ना हो। ओके, 26 नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि in a vector notation the velocity and acceleration of the motion, in vector notation the velocity and acceleration of the motion आप क्या होगा, वेलोसिटी जो होगा अगर आर वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर है, तो वेलोसिटी क्या हो जाएगा D R by D T, और एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा d two r upon d t square. Okay, तो ये नंबर देखिए 27 नंबर क्वेश्चन करा कि the tangential acceleration of a particle moving in a curve with uniform speed. जैसे आपका स्पीड यूनिफॉर्म हो जा रहा है तुरंत एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि जब यूनिफॉर्म स्पीड से मूव कर रहा है तो एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, 28 नंबर क्वेश्चन करा कि if r is the position vector of a particle moving along a curve at at time t and a is the its acceleration at time t, then vector a is equal to a acceleration है, r position vector है, क्या हो जाएगा d two r upon d t square इसका एक्सेलरेशन होगा। वास्तव में यहाँ r के ऊपर वेक्टर होना चाहिए। ओके, 29 नंबर क्वेश्चन करा कि the position of moving point at time t is given by x equal to a t square, y equal to two a t, the magnitude of its velocity at time is. तो देखिए जो आपका स्पीड होगा क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ इट्स वेलोसिटी पूछा तो x dot square plus y dot square के ऊपर क्या होता है, अंडर रूट होता है, यही वैल्यू आपका होगा। तो यहाँ पे क्या करेगा, एक्स को एक बार डिफ्रेंशिएट कर दीजिएगा और वाई को डिफ्रेंशिएट कर दीजिएगा टी के रिस्पेक्ट में, और उसके वैल्यू को ला के इसमें पुट कर दीजिएगा, तो आप सी नंबर ऑप्शन जो होगा करेक्ट पाएंगे। ओके, अगले सेक्शन में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे, उसको भी आप नोट कर लीजिएगा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके क्या बच्चों, तो इस सेक्शन में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे। ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इस पे भी एमसीक्यू आपके एग्जाम में आ सकते हैं तथा एक दो एमसीक्यू इसके ऊपर मैं पीछे भी कराया हूँ। ठीक, इन पॉइंट को एक बार आप देख लीजिए। कह रहा है कि if two equal and perfectly elastic smooth sphere impinge directly they interchange their velocity. ठीक, इस पर अभी हम लोग किए हैं। ठीक, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये क्या हो रहा है कि अगर दो स्फीयर आपस में डायरेक्ट क्या कर रहे हैं, टकरा रहे हैं, तो क्या होगा, वो अपने वेलोसिटी को इंटरचेंज कर लेंगे। पहला पॉइंट ये है। दूसरा पॉइंट क्या है, सेकेंड नंबर पॉइंट कि if a sphere impinges directly on a equal sphere which is at rest, अगर एक स्फीयर डायरेक्टली क्या कर रहा है, टकरा रहा है किसी दूसरे स्फीयर से जो क्या है, रेस्ट पे है, then a fraction of one by two times one minus E square the original kinetic energy is lost by the impact. तो उस इम्पैक्ट में क्या होगा, इतने का काइनेटिक एनर्जी लॉस होगा। इस पे भी हम लोग क्या किए हैं, एमसीक्यू किए हैं, ठीक। बस उ-, उसी इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैं क्या कर रहा हूँ, एक बार आपके सामने ला दे रहा हूँ ताकि आप उसको एक बार देख लें अच्छे से। ओके, अब देखिए थर्ड पॉइंट जो है, कह रहा कि if a smooth sphere impinges on another sphere which is at rest the latter will move along the line of centre. तो जो बाद वाला होगा, जो जिससे टकराएगा वो जाके, तो वो क्या करेगा, लाइन ऑफ सेंटर के अलांग मूव करेगा। ओके, और जो अंतिम इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है, if two equal sphere which are perfectly elastic impinges, impinge at right angle their direction after impact will still right angle. अगर दोनों क्या हो रहे हैं, राइट एंगल पे क्या हो रहे हैं, टकरा रहे हैं, तो उनका डायरेक्शन इम्पैक्ट के बाद भी क्या होगा, राइट एंगल होगा। ठीक, ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी आप अपने दिमाग में सेट कर लीजिएगा ताकि अगर एमसीक्यू आए तो आप करेक्ट करके आए। ओके, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। इस तरीके से फर्स्ट पार्ट कल मैं बनाया था, आज सेकंड पार्ट बना दिया, आपका थर्ड चैप्टर कंप्लीट हो गया। और कोशिश करूँगा अगर समय निकला तो ज़रूर दूसरे और पहले चैप्टर का एमसीक्यू आपको प्रोवाइड करूँगा। ओके, मेरा कोशिश रहेगा कि 17-18 जून तक आपका मैकेनिक्स कंप्लीट कर दूं। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। Okay, thank you.